हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं वाटर पंप के बारे में। दोस्तों, हमारे घर में जो tullu pump लगा हुआ होता है वो कोई भी हो सकता है, आधा एचपी, एक एचपी या फिर कोई भी कंपनी का हो सकता है। लेकिन उसमें प्रॉब्लम ये आती है कि उसमें आपको बार बार पानी भरना पड़ रहा है। मतलब जब भी आप उसको चला रहे हैं, चाहे कभी भी उसको चलाते हैं, लेकिन उसमें जब आप पानी डालेंगे तभी पानी आएगा। तो ये प्रॉब्लम क्या है, इसको लेकर हम बात करेंगे। कुछ लोगों को पता है जो नॉलेज रखते हैं इसके बारे में, कुछ लोग ऐसे हैं जिनको नॉलेज नहीं है, उसको उनको पता नहीं होता किस वजह से ये दिक्कत आपको आती है। और जो लोग इसको नहीं, मतलब जिनको नहीं पता है, वो इस वीडियो को पूरा देखें। वीडियो देखने के बाद आप भी इस प्रॉब्लम को सोल्व कर पाएंगे घर पर ही आसानी से। और इसमें कोई ज़्यादा खर्चा भी नहीं है, मात्र पंद्रह से बीस रुपये का खर्चा आपका आएगा। तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है, ध्यान से देखना है। मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Technicalsamay. तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं चेक वाल, मतलब इसको चेक वाल, एनआरवी, गेट वाल, अलग अलग भाषा में अपने अपने हिसाब से बोलते हैं। लेकिन ये क्या है, एनआरवी है, नॉन रिटर्न वाल, मतलब नॉन रिटर्न वाल होता है एनआरवी। और एक एनआरबी और आता है, वो क्या है, पाइप में ही लगता है। उसका भी यूज अगर आप उसमें करेंगे तो उससे भी इसका काम हो जाता है। लेकिन आपको वो करना कहाँ पर है, बिल्कुल जो इसका पाइप है खींचने वाला उसके पीछे की तरफ। अगर उसको भी आप लगाएंगे और ये भी ख़राब हो जाता है तो भी आपका मतलब आपको मोटर में पानी बार बार नहीं भरना पड़ेगा। और दोस्तों ये मात्र पंद्रह से बीस रुपये का मिलता है। और इसमें क्या होता है कि इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर इसमें कुछ गैप हो जाता है जिसकी वजह से इसका पानी वापस निकल जाता है। अब जब आप इसको लगाएंगे नया तो ये वाला हिस्सा है ना, जो ये ये मोटर के हेड के अंदर जाएगा ये वाला, और इसके आगे एक रबड़ की पैकिंग लगेगी, पीछे एक रबड़ की पैकिंग लगेगी, और फिर हम इसको कस देंगे। उसके बाद हम पानी डालेंगे, उसके बाद आपको ये परेशानी कभी नहीं आने वाली। ये जिसमें मतलब जिस मोटर में ये एनआरबी लगी हुई होती है उसमें आपको पानी जब उसमें मतलब बार बार डालना पड़ रहा है तो समझे आपकी एनआरबी ख़त्म हो गई है, इस वजह से वो पानी नहीं उठा रही है। और एक परसेंट ये भी होता है कि उसकी ऑयल जल वाटर सील जो होती है वो लीक हो जाती है, उसकी वजह से भी ये पानी का मतलब ना उठाने का एक रीज़न हो सकता है। लेकिन मेन कारण जो होता है वो इसी एनआरबी का होता है। ये पंद्रह बीस रुपये की मिल जाती है। इसके दो साइज आते हैं, एक एचपी का अलग आता है, ये आधा एचपी का है, ये अलग आता है, मतलब उसका थोड़ा सा बड़ा साइज आएगा, इसका थोड़ा सा छोटा है। और बाकी कुछ कंपनी है जिनके मॉडल थोड़े थोड़े अलग हैं, लेकिन सबके मिलते हैं। मतलब जो एल टाइप मोटर है, एल टाइप मोटर उनमें सब में ये लगता है, और जो बी टाइप मोटर है उनमें पानी भरना ही नहीं पड़ता आपको, क्योंकि उसके हेड का सिस्टम ऐसा होता है कि उसके अंदर मतलब जब भी वो मोटर बंद होगी तो हेड के अंदर उसका पानी खाली नहीं होगा, और ना ही वो एयर लेगी। और दोस्तों एक रीज़न ये भी होता है, मतलब ये पानी भरने का रीज़न था, एक रीज़न ये होता है पानी ना उठाने का। उसमें क्या है कि जो खींचने वाली पाइप है हल्की सी भी पीछे से लीक रह गई जहाँ से वो पानी खींच रही है, तो उसमें क्या है कि एयर बन जाती है और उसकी वजह से उसका प्रेशर डाउन हो जाता है, मतलब वैक्यूम जो बनाती है मोटर का पंप उसको वो मतलब प्रेशर को कम कर देता है। अगर आपका हल्का सा भी लीक है, चाहे वो गेट वाल हो पीछे की तरफ, मतलब उससे भी क्या है कि वो लीक हो जाते हैं हल्के फुल्के, जिससे एयर लेती है, उसकी वजह से भी मतलब ये पानी नहीं उठाती है। तो दोस्तों ये पानी ना उठाने का कारण है पीछे से लीकेजिंग का, और पानी भरने का कारण जो ये है मैंने आपको बता दिया। और आपको मैंने बताया इसको आप किस तरीके से लगाएंगे। पीछे का वो जो खींचने वाला पाइप है वहाँ पर हेड में लगा हुआ होता है, वहाँ से आपको ये खोलना है। खोलने के बाद इसमें दो पैकिंग लगती है रबड़ की, एक आगे की तरफ लगेगी एक पीछे की तरफ लगेगी, और ये जो हिस्से वाला जो दब रहा है ये हेड के अंदर जाएगा। तो आप आसानी से इसको लगा पाएंगे। इसको लगाने के बाद पानी डालें, उसके बाद आपको मोटर में पानी भरने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी हद तक समझ में आ गया होगा कि मोटर में बार बार पानी हमको क्यों भरना पड़ता है और क्या वजह होती है। तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।